जब भी हम सर्दियों के दिनों में सब्जियां लेने जाते हैं तो हमें खूब सारी ताज़ी ताज़ी हरी हरी सब्जियां मिलती है। उसमें से methi मेरी बहुत ही मनपसंद है। आज हम बनाएंगे methi के ट्रेडिशनल थेपले जो गुजराती के घर में बनते हैं सुबह नाश्ते में और शाम को डिनर में, उसी तरह का हम बनाएंगे। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम methi ली है और थोड़ा सा इसमें हरा धनिया भी लिया है। इन दोनों को हम साफ़ कर लेंगे, पानी की मदद से धो के इसे बारीक बारीक हम काट लेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लहसुन लिया है। यहाँ पे 10 से 12 कलियाँ लहसुन की ली है और उसमें तीन हरी मिर्ची ली है। लहसुन और हरी मिर्च को हम कूट लेंगे। उसके बाद एक बड़ा सा बाउल लेंगे, उसके अंदर जो कटी हुई methi है और धनिया डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे एक कप आटा लिया है और एक कप बाजरे का आटा लिया है। हम यहाँ पे दोनों यूज़ करेंगे क्योंकि जो methi का thepla है उसमें बाजरे का आटा ज़रूर जाता है। उसके बाद दो बड़े चम्मच तिल डाले हैं, एक बड़ी चम्मच यहाँ पे सौंफ, एक बड़ी चम्मच अजवाइन, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक बड़ी चम्मच यहाँ पे शुगर डाली है। उसके बाद एक बड़ा चम्मच नमक डाल देना है। नमक आप स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हो। यहाँ पे तीन बड़े चम्मच दही डाला है। दही थोड़ा सा खट्टा होना चाहिए। उसके बाद जो लहसुन और मिर्च हमने कूटा था वो हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद तीन बड़े चम्मच यहाँ पे तेल डालेंगे मोइन के लिए। उसके बाद हम सब इसे मिक्स कर देंगे और एक सॉफ्ट सा आटा तैयार करेंगे। ये आटा बहुत रोटी से थोड़ा सा ये कठिन होता है, बहुत नरम हमें इसे नहीं गूंथना है, तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा हम तैयार कर लेंगे। आटा जब गूंथ जाए उसके बाद हम ऊपर से थोड़ा सा तेल इसके ऊपर लगा देंगे और छोटे छोटे से हम यहाँ पे पेड़े तैयार कर लेंगे। उसके बाद हम थेपले को बेल लेंगे। आपको thepla बहुत मोटा भी नहीं बेलना है और पतला भी नहीं बेलना है। और ये थेपले बाजरी का आटा डालने की वजह से बहुत ही बढ़िया लगते हैं और methi की वजह से ये थेपले क्रिस्पी बहुत बनते हैं। तो इस तरह से ज़रूर ट्राई करना। यहाँ पे मैंने थेपले थोड़े पतले पतले से बेल लिए हैं। बाजरी का आटा होने की वजह से आपको बेलने में थोड़ी सी तकलीफ़ हो सकती है, बट आप इसे ध्यान से ऊपर से गेहूं का आटा लगाते जाना और बेलते जाना, तो ये बहुत अच्छी तरह से बेल जाएंगे। तो thepla यहाँ पे बेल चुका है। तो मैंने दूसरी तरफ गैस पे तवा भी रख दिया है। तो तवा गर्म हो जाए उसके बाद हम thepla सेक लेंगे। यहाँ पे हमें मीडियम आंच पे ही इसे सेकना है। जैसे हम paratha सेकते हैं उसी तरह से हमें सेकना है। एक बाजू यहाँ पे थोड़ा सा सिक जाए तो हम इसे पलट लेंगे और पलटने के बाद थोड़ा सा ऊपर से ऑयल लगा लेंगे। उसके बाद हम दोनों तरफ से इसे फ्लिप कर करके सेक लेंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है methi और बाजरे की वजह से, तो आप ज़रूर इस तरह से ट्राई करना।
यहाँ पे thepla अच्छी तरह से सीख चुका है और आप देख सकते हो ऊपर से कितना हमें क्रिस्पी लग रहा है और इसका कलर भी बहुत अच्छा है, अंदर से ये बहुत ही सॉफ्ट बना है। तो आप इस तरह से सारे जो थेपले हैं हम बेल लेंगे और इसे सेक लेंगे। आप इसे बच्चों को भी लंच बॉक्स में दे सकते हो, बच्चों को ये बेहद पसंद आएंगे। आप उनको अचार के साथ या दही के साथ भी सर्व कर सकते हो और आप यहाँ पे नाश्ते में भी ये बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने सारे जो थेपले थे वो बेल लिए हैं और उसे सेक लिए हैं।
आप इस थेपले को कहीं पर आप बाहर जाओ घूमने तो आपके साथ भी ये ले जा सकते हो। इसे तीन चार दिन तक कुछ नहीं होगा। और ये थेपले आप जिस दिन बनाओगे उसके दूसरे दिन आप खाना, इसका टेस्ट बहुत ही दुगना हो जाएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करना अगर ये रेसिपी पसंद आई हो, और आपके जो फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप है उसमें भी आप शेयर कर सकते हो। अच्छा लगे तो नीचे कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।